सुरामेरमज्जपम्मदट्ठाना वेरमणि सिक्खापदं समादियामि। सुरामेरमज्जपम्मदट्ठाना वेरमणि सिक्खा।
ये जो आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर एक स्टैचू है, इसको जरा ध्यान से देख देखें। अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो इसमें नीचे एक मटका है, साइड में दो कमल की जो कलियाँ होती हैं वो हैं और कमल के दो फूल हैं, ऊपर हाथी हैं और हाथियों की सूंड में दो मटके हैं और वो कुछ डाल रहे हैं और उसके ऊपर कुछ धम्म लिपि में लिखा हुआ है। और ये स्तंभ है, पत्थर है। जो मोतीलाल आलमचंद जी हैं, तहसीलदार साहब हैं, वो धम्म लिपि के बहुत बड़े जानकार हैं, आज हमारे पैनल में हैं। उनको ये सुबह मैंने भेजा था कि जरा बताइए कि इसमें धम्म लिपि में क्या लिखा हुआ है। तो वो बताते हैं कि धम्म लिपि में ये लिखा हुआ है पत्थर को दान करने वाले का नाम। ये पत्थर इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारी जो कहानियाँ हैं वो पत्थरों में हैं और पत्थर बोलते हैं, पत्थर अपनी आवाज खुद बोलते हैं, बताते हैं कि पत्थर क्या कहना चाहते हैं। इसको ध्यान से देखिए कि इसमें बीच में एक महिला है। ये कमल के फूल बताते हैं कि ये बुद्ध से संबंधित है क्योंकि बुद्ध का कमल से बहुत बड़ा नाता है और कमल को यानी पुंडरीक जो बोलते हैं वो कमल के फूल को बोलते हैं और जलज भी कमल के फूल को बोलते हैं, बहुत सारे नाम हैं और वो बुद्ध से संबंधित माने जाते हैं, यानी उस परिवार से संबंधित। जो ये हाथी हैं दो, इनको नाग बोला जाता है और ये चिन्ह है, जैसे राज चिन्ह होते हैं, जैसे आज हमारे राजा का जो चिन्ह है यानी देश का चिन्ह है वो चार शेर हैं। जैसे वीदा पीपल यानी श्रमण संघ का जो चिन्ह है वो वी है। वैसे ही जो नागवंशी लोग थे यानी हम लोग थे, तो हमारा जो पहचान थी वो ये हाथी था। इसको नाग भी बोलते हैं, इसको हस्ती भी बोलते हैं और भी इसके कई नाम हैं, गज भी बोलते हैं। और ये जो ऊपर मटकी डाल रहा है जो उसमें, ये दरअसल हमें जो लेटेस्ट फोटो बताए जाते हैं, जो दिखाए जा जाते हैं, उसमें ऐसा बताया जाता है कि ये सोने की गिन्नियाँ हैं जिसको धन कहते हैं।
जबकि सोने की गिरनियाँ और धन का उस समय पाली में बहुत अलग तरह का मतलब है। दरअसल जो धन शब्द है, वो पाली में, पुरानी भाषा में, बुद्ध से पहले की भाषा में धन शब्द नहीं है, धई बोला करते हैं, धई। क्योंकि आई, पई, पैया, अइया, ये सारे शब्द पाली के हैं, वैसे ही धई हैं। तो धई शब्द का मतलब होता है ग्रेन्स, यानी कि जिनको आज के समय हम धान्य बोलते हैं। तो जब हम कहते हैं कि धन धान्य से भरपूर रहना, तो धन शब्द जो बना है वो धई से बना है। और धन का मतलब जो होता है, धन वित्तीय पाली के अंदर होता है, जो आपका ज्ञान का संग्रह है, यानी जिसके पास ज्ञान का संग्रह है उसको धईवान या धनवंतु या धनवान बोला करते थे। क्योंकि पहले जो धन था वो ज्ञान का होता था, और जो धईवंतु है, यानी जिसको धानवंतु या धनवंतु बोलते हैं, या धनवंती या धनवंतरी या आज के समय धनवती, उसको हम कहते हैं उसके पास बड़ा धन है। मगर पुराने समय का जो धन है वो या तो ज्ञान है और या फिर जो धान्य है, जो ग्रेन्स आते हैं। तो आप ये ध्यान दीजिए कि आज के समय जब ये कल का दिन मनाया गया तो हमारे खेतों से जो आ रही है फसल वो कौन सी है? उस फसल का नाम है तंडुल। चावल नहीं है, पाली में चावल शब्द ही नहीं है, तो तंडुल शब्द है। तो तंडुल जो शब्द है और उसमें जो धई है, यानी धई किसके हैं? तंडुल के। तो धई तंडुलवती, यानी कि वो जो महिला है वो है धई तंडुलवती, यानी कि चावल वाली महिला, जिसके पास चावल है, महिला है। तो ये नागवंशी जो लोग हैं ये बता रहे हैं कि हमारी जो महिला है वो चालिक चावलों की मालिक है, मालकिन है। और कितनी मालकिन है? लख, लख बोला जाता है, लखमी, यानी लख जो उसके धई हैं उनकी वो मालिक है, लक्ष्मी। तो लक्ष्मी की जो तस्वीर है वो ये है, इसको धनवंतरी भी बोल सकते हैं, धनवंतु भी बोल सकते हैं और लक्ष्मी भी बोल सकते हैं। और आप ध्यान देंगे कि हमें जो कहानी सुनाई जाती है वो ये सुनाई जाती है कि कोई व्यक्ति आया, युद्ध जीत के आया और उसके आने पे जो दिए जलाए गए उसकी खुशी में मनाया गया, जबकि पूजा जो करते हैं घरों में वो लक्ष्मी की करते हैं, यानी जिसके पास धई है, धान है, लाखों धान है, उस लक्ष्मी की पढ़ते हैं। तो सारी महिला लक्ष्मी है, यानी कि सारी महिला धनवंती है, सारी महिला धनवती है। तो कहते हैं कि ये धन आएगा, तो कौन सा धन आएगा? जिसको आप धान बोलते हैं आज के समय, यानी धई से धान हो गया, धान आएगा। और आज भी इस क्षेत्र में धान ही आता है जहां का ये फेस्टिवल है। ये फेस्टिवल बिहार का है, ये फेस्टिवल यूपी का है, ये फेस्टिवल पंजाब का है, हरियाणा का है, ये असम की तरफ का है, ये बिहार का है। तो ये सारा एरिया जितना भी है वो धान के लिए जाना जाता है, दही के लिए जाना जाता है, तंडुल के लिए जाना जाता है।
एक चीज ये स्पष्ट कर लीजिए कि ये जो फेस्टिवल ये पत्थर बताता है, ये पत्थर ये बताता है कि ये महिला हमारी है, क्योंकि इसमें धम्मलिपि बताती है, और ये चिन्ह हमारा है, और ये लक्ष्मी है, और हमें ये लाखों धान देती है, दही देती है, और ये धनवती है। इससे ये बात बिल्कुल क्लियर हो जाती है, इसमें कहीं कोई डाउट ही नहीं होता, क्योंकि लिखा हुआ ना मिले तो स्तंभ बोलता है, तो ashok की लाट बोलती है, और ऊपर जो लिखा हुआ है वो बताता है कि धम्मलिपि में लिखा हुआ है। फिर अगला दिन जो आता है, क्या आता है, अब धान घर में आ गया तो धान को चेक करना है कैसा धान है। काली चौदस आज का दिन बोलते हैं। काली चौदस इसलिए कि काला है, क्या सारा पक्ष कौन सा है, कढ़ पक्ष चल रहा है। कढ़ पक्ष का मतलब है कि जब चंद्रमा धीरे धीरे खत्म होता है, कढ़ माने काला होता है, तो काला पक्ष चल रहा है। तो काले पक्ष में महिलाएं क्या कर रही हैं, जो नया दही आया, धान आया, उसको वो उबालती हैं, उसको कूटती हैं, उसको पकाती हैं, और क्या बनाती हैं, उसमें शहद डालती हैं, दूध डालती हैं, और सबसे बढ़िया मिठाई बनाती है जिसको पिंडी बोलते हैं, पिंडी पात बोलते हैं, वो बनाती हैं और वो खा के चेक करती हैं। काली चौदस में अगर आज भी आप देखेंगे तो काली चौदस में यही पकवान बनता है घरों के अंदर, जो नए चावल से बनता है, और चावल को चेक करते हैं। फिर इसके आगे आप बढ़ेंगे तो आगे जो नाम दिया गया है वो दीपावली दिया गया है। अब दीवा, दीपावली पे बड़ा झगड़ा है, क्योंकि ashok के साहित्य में नहीं मिलता, शिलालेखों में नहीं मिलता, बुद्ध के समय नहीं मिलता, tripitika में दीपावली शब्द नहीं मिलता। दरअसल दीपावली, वंशावली या शब्दावली, जो बाद में आवली शब्द लगता है, आवली का मतलब होता है पंक्ति में, लाइन में। दीप की पंक्ति है तो दीपावली हो गया, शब्द की पंक्ति है, शब्द की है तो शब्दावली हो गया, और अगर वंश की पीछे से पंक्ति चली आ रही है तो वंशावली हो गया, यानी आवली हो गया, तो वहां से आवली बना हुआ है। तो आप देखिए कि पूजा तो हो रही है लक्ष्मी की, बुद्ध के समय की, जो धनवंती है, और नाम लिया जा रहा है कि कोई व्यक्ति युद्ध जीत के आया है तो उसके आने की खुशी में दिए जल रहे हैं, और नाम इसका है दीपावली, जो दीप जल रहे हैं। और हमें बुद्ध कहते हैं कि अपना दीपक आप बनो, यानी दीपक जो शब्द है वो पाली का है और दिया शब्द पाली का नहीं है। तो बुद्ध कहते हैं अपना दीपक आप बनो, तो कैसे बनोगे, अपना प्रकाश कैसे बनोगे? क्योंकि वो तो कहते हैं कि जब तक आप खुद नहीं जलोगे, खुद vipassana नहीं करोगे, साधना नहीं करोगे, तप नहीं करोगे, आपका प्रकाश नहीं आने वाला है। और मेरे पास कितना भी प्रकाश है, अगर मैं आपको प्रकाश दे दूं तो वो आप तक पहुंचेगा नहीं, क्योंकि ये कोई सनलाइट तो है नहीं। और इतना भी सब लोग ध्यान रखें कि दीपक तो बहुत पहले हमारे लोग बना चुके थे, दिया बाती, दीपक बाती, तो अंधेरा तो रोज ही भगाते थे, तेल तो रोज ही जलाते थे वो, उस दिन कोई खास नहीं जला रहे हैं। ऐसा नहीं है कि तीन सौ पैंसठ दिन में सिर्फ एक बार दीपक जलेगा उसी दिन दीपावली होगी।
दरअसल उस दिन धम्म का प्रकाश फैल रहा है और ऐसा प्रकाश जो हमेशा से जीवन को रोशन करेगा, फिर दीपकों की ज़रूरत नहीं है। पाँच मोमबत्ती हम जलाते हैं, कब से जलानी आरंभ हुई, कब इसकी परंपरा बनी, इसके बारे में पता नहीं चलता कि हमने पाँच मोमबत्ती जला रहे हैं तो क्या उससे पहले पाँच दिए भी जलते थे। और आप ये बात ध्यान रखिए कि ये panchseela के पाँच दिए किसी भी कार्यक्रम में स्टार्ट होने से पहले परंपरा है, यानी कोई भी कार्यक्रम स्टार्ट होता है, चाहे वो सरकारी है चाहे गैर सरकारी है, तो एक आपको पीतल का दीपक मिलेगा, पता नहीं उसका क्या नाम है आजकल, पंचदीप बोलते होंगे उसको, पंचदीप ही बोलते हैं शायद। तो पाँच दीपक जलाते हैं, panchseela के पाँच दीपक ही जलते हैं, कहीं कोई और दीपक नहीं जलते। तो ये पता चलता है कि पाँच दीपक panchseela के जलाने की पहले से प्रथा है। और एशिया के कई बुद्ध विहारों में और भारत के कई कई जगह पे जो अमावस वाले दिन आती है, यानी जो कल का दिन आता है, वहाँ पर दीपक जलते हैं। जोधपुर का अंदर अंदर भी चौरासी हज़ार दीपक जलते हैं और साउथ के कई मंदिरों में भी दीपक जलते हैं, क्योंकि मंदिर जो होता है वहाँ होता है जहाँ मन के दर्द दूर होते हों। तो दीपक जलाने की परंपरा आरंभ कहाँ से हुई ये तो नहीं मिलता, मगर दीपक जलाने की परंपरा है। तो उससे अगला दिन जो आता है वो और भी मजेदार है, उसको बोलते हैं गोवर्धन। तो गोवर्धन का जो दिन है वो यहाँ मथुरा के अंदर से बनता है, यानी मथुरा से चलता है, मगर चलता बेशक मथुरा से, मगर नाम पाली में है, क्योंकि गौ जो है, गौ का मतलब है गौतम का वंश, यानी गौतम का पूरा लाइनेज, इसको गोत्र बोला जाता है पाली के अंदर, गोत्र, जिसको आप गोत्र बोलते हैं। तो गौतम में का जो वंश है, जो कबीला है, उसको गौ के नाम से जाना जाता है। तो जहाँ भी गौ लगता है इसका मतलब गौतम होता है। गौ का मतलब कभी भी पाली के अंदर गाय नहीं होता, गाय के लिए धनु बोला जाता है। तो गौतम के जितने भी है, जैसे गौतम धूली है तो जहाँ गौतम जा रहे हैं उसका धूल उड़ रहा है, गौतम चरण है तो जहाँ गौतम जा रहे हैं वहाँ गौतम के चरण है, गौतम पद है, गौ पद है, तो जितने भी गौ की चीज़ है सारी सारी बुद्ध से है। तो यहाँ जो गोवर्धन है इसमें जो गो है वो गौतम है, और वर माने होता है श्रेष्ठ, और जो धन है, धन का मतलब है ज्ञान का संग्रह। इसको गौतम वर धम्म भी बोल सकते हैं और गौतम वर धन भी बोल सकते हैं, दोनों का मतलब एक है। तो लोग कहते हैं कि नहीं, ये तो ये तो जो गाय गोबर करती है उससे है और उसका कुछ बनाना होता है, तो ये गाय का गोबर है और गोबर को धन बोला जाता है। भाई गाय के गोबर को अगर आप धन बोलोगे तो भैंस जो करती है उसको भी क्या गोबर बोलोगे? जो भैंस करती है वो तो गोबर नहीं हो सकता, वो तो भैंस वर होगा। और जो घोड़ा करेगा उसको घोड़ा वर यानी अश्ववर बोलेंगे। मगर ये शब्द कहीं नहीं सुने होंगे आपने, क्योंकि जो करती है गाय उसको मिढ़ बोलते हैं, मिढ़ का मतलब मल बोलते हैं पाली के अंदर। तो गोबर तो शब्द ही नहीं है पाली के अंदर जो गाय के स्पेशल इस्तेमाल होता हो, क्योंकि अब आदमी अगर गो लेटरिन करेगा, टट्टी करेगा, तो क्या उसको बोलेंगे नरवर या उसको बोलेंगे पुरुषवर या उसको बोलेंगे महिलावर? ऐसा नहीं होता। इसलिए खाली अगर कोई ये कहे कि गाय के लिए स्पेशल शब्द है जो वो गोबर करती है या जो वो लेटरिन करती है तो उसके लिए गोबर बोला जाता है, ये बिल्कुल झूठ है, ऐसा नहीं होता। जानवरों की सारी जितनी फीसिस होते हैं, जितनी मिड़े होती है, जितनी उनकी टट्टियां होती हैं, उनका एक ही नाम होता है जिसको मिड़े बोलते हैं या मल बोलते हैं। इससे ये स्पष्ट होता है कि गोबर वर, गौतम वर का जो धन है, यानी कि जो संग्रह है, उसका दिन है, वो शायद सिखा रहे हैं, अपने धर्म को सिखा रहे हैं। उसके बाद जो आता है, फिर आता है भय दूर। अब गौतम धम्म सिखाएंगे तो भय दूर तो होना ही है, क्योंकि जो भदंत नाम है, भदंत नाम का मतलब है जो भय का अंत हो जाए, और भदंत से ही भंते पड़ा हुआ है, भय को अंत करने वाले, जिनका भय का अंत हो गया है, भदंत और भंते, इसी से भय दूर है। ये सीरीज अलग-अलग भी हो सकती है, ये सीरीज साथ-साथ भी हो सकती है। मगर इस सब चीज में एक बात बहुत अच्छी हो रही है कि हमारे लोग अब चीजों को समझने लगे हैं और वो अपनी सांस्कृतिक यानी जो संस्कृति की विसार विरासत है, जो उनकी पूंजी है, जो उनकी परंपरा है, उसको जानने लगे हैं। तो इतना समझ लीजिए कि भारत में जितने भी फेस्टिवल हैं वो भारत के लोगों के हैं। अगर विदेश से कोई आदमी आएगा तो वो अपना फेस्टिवल लेके नहीं आता, और योद्धा अगर आता है या कोई भगोड़ा आता है या कोई डाकू आता है या लूटमार करने वाला आता है या डकैत आते हैं या चोर आते हैं या उठाई गिरे आते हैं या छापा मार आते हैं, तो वो फेस्टिवल नहीं मनाते वो, क्योंकि उनके साथ ना महिला है ना बच्चे हैं, तो फेस्टिवल क्या मनाएंगे। जैसे भारत के अंदर तेरह बार इन्वेजन हुआ है, तेरह तरह के लोग आए हैं। जो लेटेस्ट में जो मुस्लिम आए हैं, जो ईसाई आए हैं, तो उनकी कल्चर को वही अडॉप्ट करते हैं जो मुस्लिम बन गए हैं या जो ईसाई बन गए, मगर उसमें भी मिक्सिंग है, क्योंकि वो कल्चर तो अडॉप्ट करते हैं मगर उनका सारा कुछ खान पान सारा इंडियन स्टाइल में होता है, बातचीत इंडियन स्टाइल में होती है, रहना सहना इंडियन स्टाइल में होता है, उनकी शकल सूरत भी इंडियन ही होती है, भारतीय होती है। इसलिए ये कहना बिल्कुल गलत है कि जो
सुधीर सर आपका अनम्यूट हो गया,
अनम्यूट हो गए।
हो गया भाई साहब, वो मेरे से गलती हो गई।
अनम्यूट कीजिए, म्यूट हो गए।
ये कहना बहुत आ, अलग सी बात होगी कि जो फेस्टिवल है वो फेस्टिवल हमारे नहीं है। दरअसल भारत के सारे फेस्टिवल जो बने हुए हैं वो यहाँ की फसल के ऊपर बने हुए हैं। जैसे अभी जो इससे पहले आता है दशहरा आता है, उसमें आप देखेंगे कि जौ आप उगा के देखते हैं कि ये हमारे जौ जमेंगे या नहीं जमेंगे, यानी कि जो फसल आने वाली है रबी की वो आपने जमा के देख लिया, उसका फेस्टिवल भी होता है। और अब रबी की फसल का फेस्टिवल भी आगे आने वाला है, तो सारे फेस्टिवल चलते हैं। दूसरी बात यह है कि जितने भी फेस्टिवल हैं चाहे वो कभी बने हैं मगर वो हैं हमारे ही। उसका कारण यह है कि अगर दीपावली जैसा फेस्टिवल या जो फेस्टिवल की ये सीरीज चल रही है, अगर ये हमारी नहीं होती तो इसको भारत में तीन परसेंट या दो परसेंट लोग मना रहे होते जो बाहर से आए।
तो सारे लोग नहीं मना रहे होते, क्योंकि सारे लोग पागल नहीं हो सकते, सारे लोग खराब नहीं हो सकते। और तीन परसेंट लोगों की इतनी पावर नहीं है कि वो नाइन्टी सेवन परसेंट लोगों के लिए कोई फेस्टिवल को लाद दें। और अगर वो लाद भी दें तो ये जो पत्थर बोलता है इसका क्या करोगे? ये जो पत्थर में बैठी हुई है धनवती बोले इसको, या इसको बुद्ध की माता भी बोलते हैं, इसको महामाया भी बोलते हैं, महालक्ष्मी माया भी बोलते हैं, माया लक्ष्मी बोलते हैं, माया भी, भी बोलते हैं, बहुत सारे नाम हो सकते हैं इसके। ना भी हो तो धनवंती तो है ही, क्योंकि ऐसी पत्थर पे जो स्टैचू बनी हुई है बहुत सारी हैं, एक नहीं है, बहुत जगह ऐसी मिलती हैं। तो इसका क्या करोगे? इसका मतलब हमारा है तो हमारा ही, मगर हमारा साहित्य चला गया, हमारी बातें चली गई, हमारे फेस्टिवल बदल दिए, उनके नाम बदल दिए, कुछ हम भूल गए, कुछ भुलवा दिए, कुछ बदल दिए, कुछ का नाम बदला गया, कुछ का समय बदला गया, कुछ का टाइम बदला गया, कुछ की कहानियां बदली गई। तो कहानी क्या जोड़ते हैं? कहानी ये जोड़ते हैं कि कोई व्यक्ति जो आया है युद्ध जीत के, उसकी खुशी मनाते हैं और उस व्यक्ति का कहीं पूजा और जिक्र होता नहीं है। चलो वो बात भी छोड़ देते हैं, मगर एक बात तय है कि बुद्ध के बाद में जो लोग आराम में जाके रमण करते थे बुद्ध के बाद, क्योंकि भिक्खुओं को तो भिक्खु बोलते हैं, जो भिक्खु है उसको भिक्खु बोलेंगे, भंते बोलेंगे, भदंत बोलेंगे, महाथेरा बोलेंगे, थेरा बोलेंगे, उनके नाम तो फिक्स हैं। मगर जो आम लोग आराम में जाते हैं उनका भी नाम है। आराम में जाके आराम बोलते हैं आज के समय जिसको आप बुद्ध विहार बोलते हैं उसको आराम, जैसे पुब्बाराम, जैसे जो बोला जाता है घोषिता राम, जैसे जैतवना राम, यानी ये उनके बिहारों के नाम है। आराम इसे बाद में लगता है। आराम का मतलब है जहां पर रमता है, जहां पर रमण करता है, जहां पर कोई व्यक्ति साधना में, तप में, तपस्या में, meditation में रमता है। तो साधारण व्यक्ति जब जाते थे तो उसको कहते थे कि ये आराम में रम रहा है, तो वो कौन कौन व्यक्ति है? तो कहते थे ये राम है। तो ये राम है, यानी जो रमता था उसको भिक्खु ना बोल के राम बोला करते थे। और जो महिला रमती थी जाके उपोषण के दिन में उसको रमाई बोला करते थे, या रामरी बोला करते थे, या रमणी बोला करते थे। रामरी शब्द तो नेपाल में अभी भी चलता है, रमाई हमारे महाराष्ट्र में चलता है, और भी शब्द हैं जो महिला के लिए आते हैं। तो ये जो शब्द हैं वहां जहां रमते थे, खासतौर से बिहार में, आप पाएंगे कि हमारे व्यक्तियों के नाम के आगे पीछे बड़े राम लगे हुए हैं। राम भरोसे राम, राम बिहारी राम, राम हरि राम, राम विलास पासवान, रा, राम सिंह, ये राम राम, ये सारे जितने भी हैं ये वही लोग हैं जो वहां जाके आराम में जाके रमन करते थे, उनको राम बोला करते थे। जैसे कोई हज हज करने जाता है मुसलमान तो उसको कहते हैं हाजी जी। भाई हज करने गया है उस समय तो वो हाजी है, मगर जब हज करके आ जाता है तब भी उसको कहते हैं तो हाजी जी है। यानी जिस समय हज करने जाएगा उस समय तो उसका जो नाम पड़ जाएगा वो हाजी है, वहां उसका नाम खत्म हो जाता है। मगर बा, बाद में भी ऐसे ही हमारे लोग जो जो रमन करते थे वहां तो उनका नाम राम था ही, बाद में भी उनको राम ही कहने लगे। तो ये प्रथा चली, इसलिए बहुत सारे लोगों के और हमारे ही लोगों के राम नाम मिलते हैं। बाकी जो तीन परसेंट लोग हैं उनके नाम के पीछे आगे पीछे राम नहीं मिलेगा, इसको ध्यान रखना।
वो क्लेम तो करते हैं कि उनका कोई जो भी कहानी वो बताते हैं कि वो उनकी है, मगर नाम नहीं रखते वो। यानी नाम जो राम है वो सारे हमारे ही हैं, क्योंकि रमन हम करते हैं, रमते हमें, वो अपना नाम नहीं रखते। ये कमाल की बात है, ध्यान की बात है, इसको देखना चाहिए। तो फेस्टिवल का अभी जो भारत में झगड़ा चल रहा है वो ये चल रहा है कि भाई दीपावली बौद्धों की है या नहीं, दीपावली बौद्धों की है या नहीं, इसको एक साइड में रखिए। ये देखिए कि ये जो त्योहार है, ये त्योहार भारत के लोगों का है या नहीं, क्योंकि भारत के लोगों का अगर फेस्टिवल है तो हम सबका फेस्टिवल है। इससे फर्क नहीं पड़ता कि ये बुद्ध के समय का है या उसके बाद का है या उसके बाद बना। इसके लिए अभी एक्सपर्ट आपको बताएंगे कि कब क्या क्या की चीज कैसी भी है, मगर ये तय है कि ये जो फेस्टिवल की जितनी भी सीरीज है ये भारत के लोगों की है, और कोई ये प्रूव कर दे कि भारत के लोगों की नहीं है तो उसको बहुत सारे सबूत देने पड़ेंगे और उसको एक सबूत नहीं मिलेगा। हमको तो पत्थर मिल गया, उसको पत्थर भी नहीं मिलेगा। हमको तो बहुत सारी कहानियां मिल गई, उसको कहानियां भी नहीं मिलेंगी, क्योंकि उनका है ही नहीं। जिसका है ही नहीं तो वो बताएगा क्या। इसलिए इस पैनल में जो हमारे साथी आए हैं, और वो साथी बड़े खास हैं, जिसमें एक राजीव पटेल जी हैं, एक भोसेकर जी हैं, एक इसमें हमारे तहसीलदार साहब हैं मोतीलाल आलमचंद जी हैं, और एक इसमें रमेश कटके जी हैं। तो मैं सबसे पहले
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu, sadhu.